नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में हुई कैबिनेट बैठक में सैंतीस प्रस्तावों पर लगी मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में कैबिनेट की बैठक हुई। Jharkhand मंत्रालय में चल रही कैबिनेट की बैठक में धान अधिप्राप्ति सहित कई महत्वपूर्ण विषयों पर फैसला लिया गया। इस बैठक में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के अलावा ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, मंत्री जोबा मांझी, कृषि मंत्री बादल, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता सहित कई मौजूद रहे। बैठक में कुल सैंतीस प्रस्तावों पर मुहर लगी है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में एक दिसंबर को हुई कैबिनेट की बैठक में सैंतीस प्रस्तावों पर मुहर लगी। राज्य में इस वर्ष 2022-23 में राज्य सरकार किसानों से 8 लाख मीट्रिक टन धान क्रय करेगी, जिसकी स्वीकृति कैबिनेट से मिल गई है। कैबिनेट सचिव वंदना डाडेल ने जानकारी देते हुए कहा है कि प्रति किसान अधिकतम 200 क्विंटल ही धान खरीद होगी, जिसके लिए सरकार ने समर्थन मूल्य भी निर्धारित कर दिया है। दिसंबर के अंतिम सप्ताह में Jharkhand में सबसे ज़्यादा सर्दी पड़ेगी। अगले दो से तीन दिनों तक तापमान में बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन उसके बाद दो से चार डिग्री तक तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। इसके बाद लोगों को ज़्यादा ठंड का एहसास होगा। राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र के सहायक वैज्ञानिक अभिषेक कुमार ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि अगले दो दिन तक तापमान में कोई बड़ा बदलाव होने के संकेत नहीं है, लेकिन उसके बाद तीन दिन में तापमान में दो से चार डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। उन्होंने बताया है कि 2 दिसंबर से 5 दिसंबर का जो पूर्वानुमान किया गया है, उसमें कहा गया है कि इन दिनों सुबह में कोहरा या धुंध का अंदेशा है, बाद में आसमान साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। मुख्यमंत्री Hemant ने शुरू की सुओ मोटो ऑनलाइन म्यूटेशन की प्रक्रिया। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Jharkhand मंत्रालय सभागार से सुओ मोटो ऑनलाइन म्यूटेशन प्रक्रिया का शुभारंभ किया। इस अवसर पर ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री आलमगीर आलम तथा श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी उपस्थित रहे। मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि जमीन की खरीद बिक्री में पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए राज्य सरकार ने कई कदम उठाए हैं। आज हुए सुओ मोटो ऑनलाइन म्यूटेशन प्रक्रिया का शुभारंभ भी उसी दिशा में एक महत्वपूर्ण पहल है। उन्होंने कहा है कि जैसा आप सभी जानते हैं कि जमीन खरीद बिक्री हेतु निबंधन, दाखिल खारिज, रसीद काटने से लेकर रजिस्टर पंजीयन टू तक की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। कई बार ये प्रक्रियाएं आम जनता के लिए काफ़ी जटिल हो जाती है। राज्य सरकार का प्रयास है कि हम आम जनता को सरल और सुलभ व्यवस्था उपलब्ध कराएं।
पश्चिमी सिंहभूम में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में पाँच जवान घायल। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत टोटो और गोइलकेरा सीमा में गुरुवार को कोबरा 209 बटालियन और Jharkhand पुलिस जवानों की नक्सलियों के साथ करीब एक घंटे तक दो बार हुई मुठभेड़ में सैकड़ों राउंड गोलियाँ चली। इस दौरान पुलिस ने नक्सलियों के कई कैंप को ध्वस्त किया। वहीं इस मुठभेड़ में पाँच जवान भी घायल हो गए। सभी घायल जवानों को बेहतर इलाज के लिए एयरलिफ्ट से Ranchi लाया गया। सभी घायल जवान कोबरा 209 बटालियन के हैं। सरकार की तीसरी वर्षगांठ पर जनता से आशीर्वाद मांगने जाएँगे cm Hemant. Jharkhand में महागठबंधन का आशीर्वाद जोहार यात्रा शुरू होने जा रहा है। महागठबंधन सरकार की तीसरी वर्षगांठ पर इस यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। ये यात्रा कुल तीन चरणों में संपन्न होगी। पहले चरण में छह जिलों को शामिल किया गया है, जबकि दूसरे और तीसरे चरण में नौ नौ जिलों के नाम शामिल हैं। पहले चरण की यात्रा का आगाज गढ़वा जिले से होने की संभावना है। हालाँकि इस यात्रा को लेकर महागठबंधन के द्वारा औपचारिक घोषणा की जाएगी, लेकिन जो जानकारी अंदर खाने से आ रही है उसके मुताबिक पहले चरण में गढ़वा, पलामू, गुमला, लोहरदगा, गोड्डा और देवघर जिले शामिल हैं। दसवीं की बोर्ड परीक्षा 27 फरवरी से और बारहवीं की 13 से। Council for the Indian school certificate examination board ने आगामी दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। दसवीं की परीक्षा 27 फरवरी से 29 मार्च तक होगी। वहीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 13 फरवरी से 31 मार्च तक होगी। दसवीं की अधिकांश परीक्षा प्रथम सत्र में सुबह ग्यारह बजे से आयोजित होगी। वहीं बारहवीं की परीक्षाएँ दोपहर दो बजे से शुरू होगी। बता दें, दसवीं की परीक्षा दो घंटे की जबकि बारहवीं की तीन घंटे की होगी। परीक्षा से पहले छात्रों को सवाल पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना को लेकर एसडीएम ने की बैठक। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना के सफल क्रियान्वयन को लेकर एसडीएम अनिकेत सचान ने गुरुवार को तोरपा प्रखंड कार्यालय के सभागार में बैठक की। उन्होंने शत प्रतिशत योग्य लाभुकों को मुख्यमंत्री सुखाड़ योजना का लाभ दिलाने का निर्देश दिया। उन्होंने बताया है कि मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना के तहत प्रति किसान को पैंतीस सौ रुपये की सहायता राशि सरकार की ओर से प्रदान की जा रही है। इस योजना का लाभ लेने के लिए प्रज्ञा केंद्र, पंचायत सचिवालय और प्रखंड कार्यालय में आवेदन किया जा सकेगा। एसडीएम ने सभी मुखिया से इस योजना का लाभ दिलाने के लिए अपने अपने क्षेत्र में प्रचार प्रसार करने के लिए भी कहा है। खूंटी में पीएलएफआई के पाँच नक्सली गिरफ्तार। नक्सली संगठन पीएलएफआई कमांडर माइकल गुड़िया तथा मुकेश चीक बड़ाइक सहित पाँच सक्रिय नक्सली को पुलिस ने गिरफ्तार कर गुरुवार को जेल भेज दिया।
माइकल गुड़िया आनंदपुर थाना क्षेत्र के सोदा ऊपर टोली से तथा मुकेश बड़ाइक बसिया थाना क्षेत्र के लाबाकेरा डुमकी टोले का रहने वाला है। गिरफ्तार किए गए अन्य लोगों में सिकिदरी थाना क्षेत्र के अगरतोली का अर्जुन मुंडा, बानो थाना क्षेत्र के भंडारवेली का सुरेंद्र बड़ाइक तथा अनगढ़ा थाना क्षेत्र के बुकी बालौटा गांव का पंकज महतो शामिल है। इन नक्सलियों के पास से पुलिस ने एक देसी कट्टा, मोबाइल फोन, पीएलएफआई का पर्चा तथा जिंदा राशि बरामद किया गया है। बताया गया है कि गिरफ्तार नक्सली आनंदपुर क्षेत्र में जमीन विवाद में पैसे लेकर एक व्यक्ति की हत्या करने की नीयत से यहां पहुंचे थे। गढ़वा में युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म। गढ़वा के रांका थाना क्षेत्र स्थित सलेया जंगल में एक युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने का मामला प्रकाश में आया है। इस संबंध में पीड़िता ने रांका थाना में आवेदन देकर कार्रवाई की मांग की है। वहीं पुलिस इस मामले में आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर जांच पड़ताल तेज कर दी है। पीड़िता ने बताया है कि गत उनतीस नवंबर 2022 की सुबह करीब ग्यारह बजे वह अपनी छोटी बहन के साथ चैनपुर थाना के बोड़ी गांव स्थित अपनी बड़ी बहन के घर चना का साग लेने जा रही थी। इसी बीच सलेया चार मुहान के पास उसने एक पिकअप वैन को लिफ्ट मांगने के लिए रोका। जब उसने पिकअप वैन ड्राइवर से बोड़ी गांव जाने की पूछताछ की तो उसने दोनों बहन को बोड़ी ले जाने की बात कहकर पिकअप वैन पर बैठा लिया। Jharkhand में मैट्रिक इंटर परीक्षा के फॉर्म भरने का अंतिम मौका। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने 2023 में होने वाली क्लास नौ और ग्यारहवीं की परीक्षा के लिए आवेदन पत्र और रजिस्ट्रेशन पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके साथ ही Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए भरे जाने वाले आवेदन पत्र का शेड्यूल भी जारी कर दिया है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने कहा है कि आवेदन फॉर्म जमा करने का समय काफ़ी कम रह गया है। ऐसे में स्टूडेंट को चाहिए कि निर्धारित समय में वे फॉर्म भर ले, उसके बाद भेजे गए फॉर्म स्वीकार नहीं किए जाएंगे। बता दें, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार क्लास नौ एवं ग्यारह का रजिस्ट्रेशन और परीक्षा फॉर्म बिना लेट फाइन के दस दिसंबर तक भरे जा सकते हैं। Jharkhand में रोजगार की गारंटी दे रहा मनरेगा। महात्मा गांधी रोजगार गारंटी Jharkhand में रोजगार की गारंटी दे रहा है। राजधानी Ranchi के कांके प्रखंड अंतर्गत ऊपर कोनकी गांव में एक मनरेगा पार्क विकसित किया गया है, जो ग्रामीणों को आर्थिक रूप से सशक्त बना रहा है। मनरेगा के तहत अस्थायी परिसंपत्तियों का भी निर्माण हो रहा है। बता दें, अपने फ्लावर पार्क या फूड पार्क के बारे में जरूर सुना होगा, देखा भी होगा। अगर बात मनरेगा पार्क की करें तो शायद आप सोचने लगेंगे कि यह कैसा पार्क होगा। आपको बता दें कि मनरेगा पार्क लोगों के लिए रोजगार का सृजन कर रहा है। एक ऐसा पार्क जहां सरकार की योजनाएं धरातल पर उतर रही है, जो ग्रामीणों के वर्तमान से लेकर भविष्य को संवारने में अहम भूमिका निभाएगी।
पूजा सिंघल की पल्स हॉस्पिटल समेत कई संपत्ति जब्त। प्रवर्तन निदेशालय ने सस्पेंड आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के खिलाफ गुरुवार को बड़ी कार्रवाई की है। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में पूजा सिंघल से संबंधित बयासी पॉइंट सात सात करोड़ की संपत्ति अस्थायी रूप से अटैच किया है। इन संपत्तियों में पल्स सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल समेत पल्स डायग्नोस्टिक एवं इमेजिंग सेंटर और संजीवनी के नाम पर खरीदी गई संपत्ति को ईडी ने अटैच किया है। मालूम हो कि पूजा सिंघल की संपत्ति को अटैच करने को लेकर दिल्ली स्थित ईडी मुख्यालय ने इससे संबंधित प्रस्ताव को अंतिम रूप दिया। पूजा सिंघल पर खूंटी डीसी रहने के दौरान अठारह पॉइंट जीरो छः करोड़ रुपए का मनरेगा घोटाला का भी आरोप लगा है। Hemant सरकार किसानों को प्रति एकड़ पच्चीस हजार रुपया मुआवजा दे। भाजपा किसान मोर्चा के जिला अध्यक्ष राजेश चौधरी व सिंदरी विधायक इंद्रजीत महतो की पत्नी तारा देवी ने संयुक्त रूप से प्रेस वार्ता आयोजित कर Jharkhand सरकार के द्वारा घोषित किए गए सूखा राहत योजना को किसानों के साथ छलावा बताया। इसके साथ ही किसानों को सूखा राहत के रूप में प्रति एकड़ पच्चीस हजार रुपये की मुआवजा राशि देने की मांग की। उन्होंने वैसे पशुपालक जो पशु चारे के अभाव में परेशान हैं, उनके लिए भी राहत की मांग की है। वहीं मीडिया से बात करते हुए जिला अध्यक्ष राजेश चौधरी व तारा देवी ने बताया है कि एक ओर Jharkhand सरकार ने पूर्व के भाजपा सरकार द्वारा एमएसपी में दिए गए प्रोत्साहन राशि को इतना कम कर दिया, जो कि किसानों के लिए अपमानजनक है। सरकार के फैसले से विश्वविद्यालयों, कॉलेजों में शिक्षकेतर कर्मियों को लॉटरी। Jharkhand राज्य के विश्वविद्यालयों, अंगीभूत कॉलेजों के शिक्षकेतर कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। Hemant सोरेन की सरकार ने उन्हें सातवां पुनरीक्षित वेतनमान देने का फैसला कर लिया है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को राजधानी Ranchi स्थित Jharkhand मंत्रालय में हुई कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया। सरकार ने राज्य आपदा मिशन निधि के गठन करने संबंधी प्रस्ताव को भी स्वीकृति प्रदान कर दी है। बता दें, कैबिनेट की बैठक में Jharkhand राज्य के विश्वविद्यालयों, अंगीभूत महाविश्वविद्यालयों के शिक्षकेतर कर्मियों को सातवां पुनरीक्षित वेतनमान का लाभ एक जनवरी 2016 से देने की स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। समरेश सिंह को श्रद्धांजलि देने बोकारो पहुँचे बाबूलाल मरांडी। बोकारो के पूर्व विधायक समरेश सिंह के निधन के बाद मिली सूचना पर राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी Ranchi से चलकर बोकारो पहुँचे। बाबूलाल मरांडी ने सेक्टर चार स्थित समरेश सिंह के आवास में पहुंचकर उन्हें श्रद्धांजलि दिया। इस दौरान उन्होंने परिवार वालों से मुलाकात कर इस दुख की घड़ी में हिम्मत के साथ काम लेने की बात कही। बाबूलाल मरांडी के साथ बोकारो विधायक बिरंची नारायण, बेरमो के पूर्व विधायक योगेश्वर महतो सहित कई भाजपा नेता और कार्यकर्ता मौजूद थे। इस मौके पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि समरेश सिंह के जैसा आंदोलनकारी नेता न हुआ है और न होगा। उन्होंने कहा है कि संघर्ष का दूसरा नाम समरेश सिंह था। उन्होंने समझौते की राजनीति कभी नहीं की और उन्होंने कभी समझौता सम्मान के साथ नहीं किया। उन्होंने जीवन के अंतिम समय में भी संघर्ष करने का काम किया है।
गिरिडीह में डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर कैबिनेट की फैसला। हेमंत सोरेन की सरकार गिरिडीह में डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर और गोमो फ्लाईओवर के लिए जमीन देने के लिए तैयारी की है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई कैबिनेट की बैठक में इस फैसले को मंजूरी दे दी गई। Jharkhand सरकार गिरिडीह में सात पॉइंट जीरो आठ एक एकड़ जमीन देगी, जबकि धनबाद में आठ पॉइंट दो छः एकड़ जमीन हस्तांतरित करेगी। एससी, एसटी, ओबीसी वर्ग के विद्यार्थियों की स्कॉलरशिप में हुई वृद्धि। Jharkhand सरकार ने अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों की स्कॉलरशिप की राशि में पच्चीस फीसदी का इजाफा कर दिया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय में हुई कैबिनेट की बैठक में इस फैसले को मंजूरी दी गई। कैबिनेट सचिव ने बैठक के फैसलों की जानकारी देते हुए बताया है कि Jharkhand राज्य अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति नियमावली 2022 में कक्षा छः से आठ के छात्र छात्राओं के लिए छात्रवृत्ति की राशि 2000 से बढ़ाकर पच्चीस सौ रुपये करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। देश में पहली बार बना जंगलों का सॉइल हेल्थ कार्ड। देश में पहली बार जंगलों का सॉइल हेल्थ कार्ड जारी होने वाला है। बता दें, Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित वन उत्पादकता संस्थान ने जीआईएस और रिमोट सेंसिंग की मदद से Jharkhand के इकतीस वन प्रमंडलों से मिट्टी के नमूने एकत्र किए गए। अनुसंधान करने वाले ने 1311 जगहों से मिट्टी के नमूने लिए और संस्थान की प्रयोगशाला में 16,670 सैंपल का विश्लेषण किया और उसके आधार पर अपनी रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट शुक्रवार 2 दिसंबर को Ranchi स्थित आईएफपी कार्यालय में जारी की जाएगी। इस दौरान संस्थान के प्रमुख अनुसंधानकर्ता डॉक्टर शंभूनाथ मिश्रा Jharkhand राज्य के वन मृदा स्वास्थ्य कार्ड के निर्माण और अपने अनुसंधान के बारे में प्रेजेंटेशन देंगे। सोलर सिटी के रूप में विकसित हो रहा गिरिडीह। Jharkhand सौर नीति 2022 के तहत 1000 गांव सोलर लाइट से रोशन होंगे। पहले चरण में 2023 तक राज्य के 200 गांव सोलर लाइट से जगमग होंगे। इस क्रम में गिरिडीह को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। यहाँ घरेलू उपभोक्ताओं के लिए कुल 17 मेगावाट एवं वाणिज्यिक सेक्टर के लिए 5 मेगावाट का रूफटॉप पावर प्लांट, एक मेगावाट सोलर स्ट्रीट लाइट एवं ground mounted solar power plant 18 megawatt का लक्ष्य रखा गया है। पहले चरण में घरेलू उपभोक्ताओं के लिए 5 मेगावाट रूफटॉप लगाने के लिए कार्य किया जा रहा है। Jharkhand हाई कोर्ट ने 15 साल की मुस्लिम लड़की को दी शादी की अनुमति। Jharkhand हाई कोर्ट ने एक 15 साल की लड़की को शादी की अनुमति दे दी है। हाई कोर्ट ने मुस्लिम पर्सनल लॉ का हवाला देते हुए अपना फैसला सुनाया। जस्टिस एस के द्विवेदी की पीठ ने यह फैसला दिया है। इसके साथ ही जस्टिस द्विवेदी ने जमशेदपुर से सटे जुगसलाई की एक 15 साल की लड़की से शादी करने वाले युवक के खिलाफ की गई निचली अदालत की कार्रवाई को निरस्त कर दिया। बता दें, हाई कोर्ट ने कहा है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत 15 साल की लड़की अपनी पसंद के लड़के से निकाह कर सकती है, उस पर कोई बंदिश नहीं है।
साहेबगंज में ईडी की रेड। Jharkhand में अवैध खनन से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही ईडी की पांच सदस्यीय टीम असिस्टेंट डायरेक्टर देवव्रत झा के नेतृत्व में गुरुवार को एक बार फिर साहेबगंज पहुंची। टीम ने एसडीओ कोठीपथ सकरूगढ़ स्थित सीवीटी पैलेस में छापेमारी की। उसके बाद ईडी के अधिकारी अदालत पहुंचे और जेल में बंद सरकारी गवाह विजय हांसदा की रिमांड के लिए सीजेएम कोर्ट में अर्जी दाखिल की। ईडी की टीम कोर्ट से निकलकर निबंधन कार्यालय भी पहुंची। dumka के जामा में सड़क हादसे में दो बीजेपी नेता की मौत। dumka भागलपुर मुख्य मार्ग पर जामा थाना क्षेत्र के अंतर्गत कटनिया गांव के पास गुरुवार को अज्ञात वाहन की चपेट में आने से भाजपा के दो नेताओं की मौत घटनास्थल पर हो गई। मृतकों में 45 वर्षीय बलराम राय सरैया हाट में भारतीय जनता पार्टी के मंडल अध्यक्ष थे, जबकि दूसरे की शिनाख्त पचपन वर्षीय दिगंबर सिंह के रूप में हुई है। बता दें, दिगंबर सिंह भी भाजपा के पुराने नेता थे। सरायकेला जेल में औचक निरीक्षण से खुले राज। सरायकेला जेल सुपरिटेंडेंट हिमानी तिवारी के औचक निरीक्षण से कई राज मिले हैं। निरीक्षण के दौरान पाया गया कि जेल सुरक्षा में तैनात जवान जहां शराब के नशे में चूर मिले तो कई ड्यूटी से गायब रहे। जेल सुरक्षा में तैनात जवानों की इस बड़ी लापरवाही से नाराज जेल सुपरिटेंडेंट ने अविलंब शो का जारी करते हुए कार्रवाई के लिए सरायकेला एसपी को पत्र लिखा। बता दें, बुधवार की रात हुई औचक निरीक्षण में जेल सुपरिटेंडेंट ने पाया कि सुरक्षा में तैनात जिला बल का हवलदार बलभद्र सोयपाई शराब के नशे में धुत है और बात करने तक की स्थिति में नहीं है। Ranchi से मंजूरी के बाद ही बनेगा राशन कार्ड। जिले में नया राशन कार्ड बनवाना अब और ज़्यादा कठिन हो गया है। नई व्यवस्था के तहत अब Ranchi से स्वीकृति मिलने के बाद ही नया राशन कार्ड बनाया जाएगा। इससे पहले डीएसओ से स्वीकृति मिलने के बाद कार्ड संख्या एंट्री कर Ranchi मुख्यालय भेजा जाएगा। इसके बाद ही राशन कार्ड बनेगा, तब जाकर लोगों को इसका लाभ मिलेगा। बता दें, यह व्यवस्था जिले में पहली बार हुई है। इससे उपभोक्ताओं की परेशानी बढ़ गई है। पहले खाद्य आपूर्ति पदाधिकारी की स्वीकृति के बाद कार्ड तुरंत बना दिया जाता था। कोडरमा में अवैध खनन के दौरान चाल धंसी। कोडरमा जिले के डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत ढोढ़ा कोला महंगजो में गुरुवार को अवैध खनन के दौरान तेज आवाज के साथ जमीन धंस गई। हादसे में कई मजदूरों के दबने की आशंका है। हादसे के बाद जमीन धंसने की आवाज़ से इलाके में दहशत फैल गया है। बताया जा रहा है कि जिस वक्त से हादसा हुआ है वहां कई मजदूर अबरख निकाल रहे थे और अचानक जमीन धंसने की वजह से कुछ मजदूर मलबे में दब गए। हालांकि इनको निकालने के लिए जाने की बात कही जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.